परमात्मा शिरी कृष्ण की वाणी गीता गुरू शिष्य समवाद है। अतह अर्जुन ने स्विकार किया कि शिष्यस्तेहं साधिमाम त्वाम प्रपन्नम। भगवन मैं आपका शिष्य हूँ, आपकी शरण हूँ। मुझे वोप देश दीजिये, जिससे मैं परमश्रे को प्राप्थ हो जाओ। अतह उस परमगुरू के चरणों में गीता आरंभ करने से पूर्व ये स्थुति गुरू वंदना प्रस्तुत की जा रही है। पौमश्री सत्गुरु देव भगवान की जयू। जयसाद गूरू देवं परमानंधं आमाराशरीरं आविकारी नीरगुण नीरमूलं दरी सूलं कातना शूलं माभाभाई सूरतनी जासो हम काली मालको हम जाना मनमोहना चादिभानी आमाराशरीरं आविकाराशिरं आविकाराशिरं निर्विकारी आविकारी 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 आ आवातारी योगी अध्वैस्टा त्रीकाला ग्रस्टा केवाला पादा आनंदकारी चित्रपूत जी आयो काद्वै तलकायो आनुसूई्या आनुसूई्या कासनमाई श्रीपरमाहंसस्वामी अंधर्यामी है मननामी संसारी हंसनहीतकारी जगपगुधारी गर्मत्रहारी पुपकारी सतपन कचलायो पुपकारी यह शिश्या है तेरो करतनी ओरो पुपकारी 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 जया सद्द्द्द्द्द्द्द्द्ध् पुपकारी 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 आपकार्ट शुर्ण शुर्यम् भावा भावारी ओम जया गुरुदेवा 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 जया गुरुदेव जयः गुरु देवा जयः गुरु देवजों जयः गुरु देवा जयः गुरु देव अम्रि तंश बहनों तथा भाईों जिन महापुरुष ने समस्त वेदों का संकलन किया, वेदान्त शास्त्र का प्रवर्तन किया, महाभारत तथा भागवत जिनकी कृतियां हैं, उन्होंने शास्त्रों के रूप में किसी ग्रंथ को मान्यता दी, तो वो है भागवान श्री कृष्णोक्त गीता। तरह तरह की पूजा पद्धतियां, परसपर विरोधी संगठन, धर्म के नाम पर प्रचलित हैं, जबकि धर्म का लक्ष है एक परमात्मा की शोध। ख़ल्यान स्वरूप वो परमात्मा एक है, उसे प्राप्त करने की निश्चित कृया का पालं धर्म है। आत्मा एक है, उसे प्राप्त करने की क्रिया एक है, तो बहुत से पंथ क्यूं? इसके समाधान के लिए प्रस्तुत है यथार्थ गीता का भावंश ये गीता कैसिट। धर्म के सरल स्वरूप और उसकी प्राप्ति हेतु निर्धारित क्रिया का क्रमबद तथा पूर्ण विवरण युगेश्वर श्री क्रिश्नुक्त गीता है। विश्व के प्रत्येक महापुरुष ने जो कुछ भी साधन बताया है वो सब का सब तथा अनेक गोपनी स्थितियों का स्पष्टी करण अकेले गीता में है। इसलिए संपूर्ण मानवजाति के कल्यान का अतर की शास्त्र गीता है। महाभारत में संकेत है कि जब कौर्वों और पांडवों की सेनाय आमने सामने खड़ी हो गई। तो संपूर्ण निशानतर कौर्वों में प्रवेश कर गए। और सभी देवता पांडवों में। इस कथन से महर्शि व्यास ने स्पष्ट कर दिया कि गीता के सभी पात्र देवता या असुर हैं तथा प्रतिकात्मक हैं। प्रत्येक मनुष्य के अंतह करण में दैवी और आसुरी दो प्रकृतियां अनादिकाल से हैं। दैवी शक्तियों के सहयोग से जब मनुष्य अपने आत्म स्वरूप की ओर अग्रसर होता है, तो काम क्रोध, राग द्वेश, इत्यादी आसुरी वृत्तियां बाधा के रूप में आक्रमण करती हैं। उनका पार पाना ही वास्तविक युद्ध है। अर्जुन श्रे के लिए विकल था। उसकी द्रिष्टी में श्रे का उपाय था कुल धर्म, पिंडोधक्रिया, वर्ण संकर से बचाव, कुल उक्षय से बचने के लिए युद्ध न करना इत्यादी। मात्र इतनी सी शंका के समाधान हे तुप, भगवान को उसे अठारे अध्याय गीता समझानी पड़ी। अंत में पूछा कि क्या तेरा मोह नश्ट हुआ। अर्जुन ने स्विकार किया कि भगवन मेरा मोह नश्ट हो गया और अब मैं वैसा ही करूँगा जैसा भगवान ने उपदेश दिया है। वस्तुता ये केवल अर्जुन की शंका नहीं थी, बल्कि मानव मात्र की शंका है कि श्रेय क्या है, उसे कैसे प्राप्त करें। आरहों अध्याय का अनुशीलन एवं नियमित पाठ नितान तावश्यक है। जिससे ब्रह्म विदी की स्मृती स्रिजित रहे तथा बच्चों में भी इन कल्यानकारी संसकारों का स्रिजन हो सके। इस गीता ग्यान के बिना कोई भी मनुश्य उस इश्वर के पत पर नहीं चल सकता। अक्षय सुख, शाश्वत शान्ती, लोक में सम्रिध्धी तथा मूल शंका समाधान हेतु इन कैसुटों का संकलन किया गया है। इसके नियमित श्रवन से संपूर्ण परिवार तथा स्वजन समुदाय को सुसंस्कृत करे। संसार में कहीं भी मनुश्य हो उसके लिए गीता सदैव अम्रित वाहिनी है। गीता आपका शास्त्र है। गौरोव का विशय है कि 5000 वर्ष से भी अधिक अंतराल के बाद श्री कृष्ण का यथार्थ गायन आपके सम्मुख है। जन्म जन्मांतर की रूडियों से ग्रस्त मस्तिश्क को स्वच्छ कर चिंतन के प्रशस्त पत पर चलने के लिए इन कैसटों का प्रसारण प्राता अवश्य करे। ओम श्री परमात्मने नमह यथार्थ गीता श्री मद भगवत गीता अथ प्रत्मु अध्यायह द्री द्राश्च उवच्छ धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सव मामका पांडवास्च जईव किमकुर्वत संजय ध्रितराश्च ने पूछा हे संजय धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र में ये कत्र युद्ध की इच्छावाले मेरे और पांडु के पुत्रों ने क्या किया अज्यान रूपी ध्रितराश्च और संयम रूपी संजय अज्यान मन के अंतराल में रहता है अज्यान से आवरित मन ध्रितराश्च जनमांध है किम्तु संयम रूपी संजय के माध्यम से ये देखता है सुनता है वो समझता है कि परमात्मा ही सत्य है फिर भी जब तक इस से उत्पन मोह रूपी दुरियोधन जीवित है इसकी दृष्टी सदैव कौरवों पर रहती है विकारों पर ही रहती है धर्म एक छेत्र है जब हिर्दय देश में दैवी संपत्ति का बाहुल्य होता है तो ये शरीर धर्म खेत्र बन जाता है और जब इसमें आशुरी संपत्ति का बाहुल्य होता है तो ये शरीर कुरुक खेत्र बन जाता है कुरू अर्थात करो ये शब्द आदेशात्मक है भगवान श्री कृष्ण कहते हैं प्रकृति से उत्पन तीनों गुणों द्वारा परवश होकर मनुष्य कर्म करता है। वो क्षण मात्र भी कर्म किये बिना नहीं रह सकता। गुण उससे करा लेते हैं। तीनों गुणों मनुष्य को देवता से कीट परियंत शरीरों में ही बांधते हैं। जब तक प्रकृति और प्रकृति से उत्पन गुण जीवित हैं, तब तक कुरु लगा रहेगा। अतहा जन्म मृत्यु वाला क्षेत्र, विकारों वाला क्षेत्र कुरु क्षेत्र है। औ कुरा तत्व विद्पंजाब में काशी प्रयाक के मध्य तथा अनेका अनेक स्थलों पर कुरु क्षेत्र की शोध में लगे। किन्तु गीताकार ने स्वयम बताया है कि जिस क्षेत्र में ये युद्ध हुआ, वो कहा है। इदम शरीरम कौन तेय, क्षेत्र मित्य भिधी अर्जुन, ये शरीर ही क्षेत्र है, और जो इसको जानता है, इसका पार पालेता है, वो क्षेत्रग्य है। आगे इन्हों ने क्षेत्र का विस्तार बताया। जिसमें दस इंद्रियां, मन, बुद्धि, अहंकार, पांचों विकार, और तीनों गुणों का वर्नन है। शर दीर ही ख्षेत्र है, एक अखाड़ा है, इसमें लडने वाली प्रवृत्तियां दो हैं, दैवी संपद और आसुरी संपद, पांडु की संतान और ध्रिद्राष्ट की संतान, सजातिये और विजातिये प्रवृत्तियां। अनुभवी महापुरुष की शरण जाने पर इन दोनों प्रवृत्तियों में संगर्ष का सूत्रपात होता है। ये ख्षेत्र ख्षेत्रग्य का संगर्ष है, और यही वास्तविक युद्ध है। विश्व युद्धों से इतिहास भरा पड़ा है, किन्तु उनमें जीतने व और उसमें प्रवेश पाना ही वास्तविक विजय है। यही एक ऐसी विजय है, जिसके पीछे हार नहीं है। यही मुक्ति है, जिसके पीछे जन्म मृत्यु का बंधन नहीं है। इस प्रकार अज्ञान से आच्छादित प्रत्येक मन संयम के द्वारा जानता है, कि ख्षेत प्रक्षेत्रग के युद्ध में क्या हुआ। अब जैसा जिसके संयम का उत्थान है, वैसे वैसे उसे द्रिष्ट आती जाएगे। संजय उवाच। द्रिष्टवातु पांडवा नीकम व्यूढम दुर्योधन स्तदा। आचार्यम उपसंगम्य राजा वचनम अब्रवीद। उस समय राजा दुर्योधन ने व्यू रचना युक्त पांडवों की सेना को देखकर द्रोणाचारी के पास जाकर ये वचन कहा। दुएत के आचरण ही द्रोणाचारी है। जब जानकारी हो जाती है के हम परमात्मा से अलग हो गये हैं, वहां उसकी प्राप्ति के लिए तडप पैदा हो जाती है। तभी हम गुरु की तलाश में निकलते हैं। दोनों प्रवर्तियों के बीच यही प्रात्मिक गुरु है। यद्यपी बाद के सद्गुरु योगेश्वर श्री कृष्ण होंगे, जो योग की स्थितिवाले होंगे। राजा दुरियोधन आचारिय के पास जाता है। मोह रूपी दुरियोधन। मोह संपूर्ण व्याधियों का मूल है। राजा है। दुर्योधन, दुरु, अर्थाद, दूशित, योधन, अर्थाद, वह धन, आत्मिक संपत्ति ही स्थिर संपत्ति है, उसमें जो दोश उत्पन करता है, वो है मोह, ये प्रकृति की ओर खीचता है, और वास्त्विक जानकारी के लिए प्रेडा भी प्रदान करता है, मोह है, तभी तक पूछने का प्रशन भी है, अन्यथा सभी पूर्ण ही है, अतह, व्यूह रचना युप्त पांडवों की सेना को देखकर, अर्थाद, पुन्य से प्रवाहित सजातिये वृत्तियों को संगठित देखकर, मोह रूपी दुर्योधन ने, गुरु द्रून के प व्यूधाम पांडवों पुत्राणा, आचार्य महतीम चमू, व्यूधाम दुरुपद पुत्रेण, तवशिष्येन धीमता, हे आचारिय, आपके बुद्धिमान शिष्य दुरुपत पुत्र द्रिष्ट द्युम्नु द्वारा, व्यूहाकार खड़ी की हुई पांडवो पुत्रों के इस भारी सेना को देखी, शाश्वत अचल पद में आस्था रखने वाला, द्रिण मन ही द्रिष्ट द्युम्न है, यही पुन्यमई प्रवृत्यों का नायक है, साधन कठिन न मन करटेगा, साधन कठिन नहीं, मन की द्रिणता कठिन होनी चाहिए, अब देखे सेना का विस्तार इस सेना में महेश्वासा, महान ईश में वास दिलाने वाले भाव रूपी भीम, अनुराग रूपी अर्जुन के समान बहुत से शूर्वीर, जैसे सात्वित्ता रूपी सात्यकि, विराटह, सर्वत्र ईश्वरी प्रवाह की धारण, महारती राजा दुपद, अर्थात अचल स्थिति, तथा ध्रिष्ट केतुष्चे कितानह, काशि राजश्च वीर्यवां, पुरुजित कुन्ति भोजश्च, शैब्यश्च नरपुंगव ध्रिष्ट केतुष्च, द्रिण कर्तव्य, चेकितानह, जहां भी जाए, वहां से चित्त को खीच कर इश्च में स्थिर करना, काशि राजश्च, काया रूपी काशि में ही वो साम्राज्च है, पुरुजित, स्थूल, सूक्ष्म, और कारण शरीरों पर विजय दिलाने वाला पुरुजित, कुन्ति भोज़ः, कर्तव्य से भव पर विजय, नरों में श्रेष्ठ शैव्य, अर्थात सत्यव्यवार युद्धा मन्युष्च विक्रान्तह, उत्त मौजाश्च वीर्यवान, सौभद्रो द्रवपदे आश्च, सर्व एव महारथाह और पराक्रमी युद्धा मन्यु, युद्ध के अनुरूब मन की धारणा, उत्त मौजाह, शुब की मस्ती, सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु, जब शुब आधार आजाता है, तो मन भह से रहित हो जाता है ऐसा शुब आधार से उत्पन अभय मन, ध्यान रूपी द्रौपदी के पाँचों पुत्र, वातसल्य, लावन्य, सौम्यता, स्थिर्ता, सहरदैता, सब के सब महारथी हैं, साधन पत पर संपूर्ण योग्यता के साथ चलने की ख्षमताए हैं इस प्रकार दुर्योधन ने पांडव पक्ष के पंद्रह बीस नाम गिनाएं, जो दैवी संपद के महत्व पूर्ण अंग हैं विजाती ये प्रवर्ति का राजा होते हुए भी मोह ही सजाती ये प्रवर्तियों को समझने के लिए बात ये करता है दुर्योधन अपना पक्ष संक्षेप में कहता है यदि कोई बाह युद्ध होता तो अपनी फौज बढ़ा चढ़ा कर गिनाता विकार कम गिनाएं गएं क्योंकि उन पर विजय पाना है वे नाशवान हैं केवल पाँच साथ विकार बताए गए जिनके अंतराल में संपोर्ण बहर मुखी प्रवरत्ति विद्यमान है जैसे अस्माकम्तु विशिष्टाये तान्नि बोधत द्विजोत्तम नायकाममसैन्यस्य संग्यार्थम तान्ब्रवी मिते द्विजोत्तम हमारे पक्ष में जो जो प्रधान है उन्हें भी आप समझ ले आपको जानने के लिए मेरी सेना के जो नायक है उनको कहता हूँ बाहे युद्ध में सेनापति के लिए द्विजोत्तम संबोधन असामयिक है वस्तुतह गीता अंतह करण की दो प्रवृत्तियों का संगर्ष है जिसमें द्वैत का आचरण ही द्रों है जब तक हम लेश मात्र भी आराध्य से अलग है तब तक प्रकृति विद्धिमान है द्वैत बना है इस द्विपर जय पाने की प्रेणा प्रथम गुरू द्रोंगा चारी से मिलती है अधूरी शिक्षा ही पूर्ण जानकारी के लिए प्रेणा प्रदान करती है वो पूज का स्थली नहीं वहां शार्य सूचक संबोधन होना चाहिए विजाति ये प्रवरत्ति के नायक कौन-कौन है भवान भीश्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिन जयाह अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमद अत्तिस्त थैवच एक तो स्वयम आप द्वयत के आचरण रूपी द्रोणाचार्य है ब्रह्म रूपी पितामा भीश्म है ब्रह्म इन विकारों का उद्गम है अंत तक जीवित रहता है इसलिए पितामा है समूची सेना मर गई ये जीवित था शर्शयया पर अचेत था फिर भी जीवित था ये है ब्रह्म रूपी भीश्म ब्रह्म अंत तक रहता है इसी प्रकार विजातिय कर्म रूपी कर्ण तथा संग्राम विजई क्रिपाचारिय है साधना वस्था में साधक द्वारा क्रिपा का आचरण ही क्रिपाचारिय है भगवान क्रिपाधाम है और प्राप्ति के पश्चात संत का भी वही स्वरूप है किन्तु साधन काल में जब तक हम अलग है परमात्मा अलग है विजाती ये प्रवर्त्ती जीवित है मोह मैं घिराव है ऐसी परिस्थिती में साधक यदी कृपा का आचरण करता है तो वो नश्ठ हो जाता है सीता ने दयाग की तो कुछ काल लंका में प्राईश्चिक करना पड़ा विश्वामित्र दयार्द्र हुए पतित होना पड़ा योग सूत्रकार महर्शी पतंजली भी यही कहते हैं ते समाधा वुपसरगा व्यॿत्थाने सिध्ध यह व्युत्थान काल में सिध्धियां प्रकट होती है वे वास्तव में सिध्धियां है किन्तु कैवल्य प्राप्ति के लिए उतनी ही बड़ी विग्न है जितने काम, क्रोध, लोब, मोह, इत्यादी गोस्वामी तुलसी दास का भी यही निरने है माया अनेक विग्न करती है रिद्धियां प्रदान करती है यहां तक कि सिध्ध बना देती है ऐसी अवस्था वाला साधक बगल से निकल भर जाए मरनासन रोगी भीजी उठेगा वो भले ठीक हो जाए किन्तु साधक उसे अपनी देन मान बैठे तो नश्ठ हो जाएगा एक रोगी के स्थान पर हजारों रोगी घेर लेंगे भजन चिंतन का क्रम अवरुद्ध हो जाएगा और उधर बहकते बहकते प्रकृति का बाहुल्य हो जाएगा यदि लक्षे दूर है और साधक क्रिपा करता है तो क्रिपा का अकेला आचरण ही समितिंजय समूची सेना को जीत लेगा इसलिए साधक को पूर्ति परियंत इससे सतर्क रहना चाहिए दया विनुसंत कसाई दया करी तो आफत आई लेकिन अधूरी अवस्था में ये विजातिय प्रवृत्ति का दुर्धर्श योद्धा है इसी प्रकार आसक्ति रूपी अश्वत्थामा विकल्प रूपी विकर्ण और ब्रह्ममई श्वास ही भूरी श्रवा है ये सभी बहिर्मुखी प्रवाह के नायक है अन्येच बहवः शूराह मदर्थे त्यक्त जीविताह नाना शस्त्र प्रहरणाह सर्वे युद्ध विशारदाह और भी बहुत से शूरवीर अनेक शस्त्रों से युक्त मेरे लिए जीवन की आशा को त्याग कर युद्ध में डटे हैं सभी मेरे लिए प्राण त्यागने वाले हैं किन्तु उनकी कोई ठोस गणना नहीं है अब कौन सी सेना किन भावों द्वारा सुरक्षित है इस पर कहते हैं अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीष्माभी रक्षितं पर्याप्तं त्विदमेते शाम बलं भीमाभी रक्षितं भीष्म द्वारा रक्षित हमारी सेना सब प्रकार से आजिये हैं और भीमद्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है पर्याप्त और अपर्याप्त जैसे शलिष्ट शब्द का प्रयोग दुरियोधन की आशंका को व्यक्त करता है अतह देखना है कि भीश्म कौन सी सत्ता है, जिस पर कौरव निर्भर करते हैं, तथा भीम कौन सी सत्ता है, जिस पर दैवी संपद, संपूर्ण पांडव निर्भर है दुर्योधन अपनी व्यवस्था देता है कि इसलिए सब मोर्चों पर अपनी अपनी जगा स्थित रहते हुए आप लोग सब के सब भीष्म की ही सब और से रक्षा करें यदि भीष्म हैं तो हम अजे हैं इसलिए आप पांड़ों से न लड़कर केवल भीष्म की ही रक्षा करें कैसा योद्धा है भीष्म जो स्वयम अपनी रक्षा नहीं कर पा रहा है कौरवों को उसकी रक्षा व्यवस्था करनी पड़ रही है। ये कोई बाय योद्धा नहीं, ब्रहम ही भीश्म है। जब तक ब्रहम जीवित हैं, तब तक विजातिय प्रवर्तियां कौरव अजेय हैं। अजेय का ये अर्थ नहीं के जिसे जीता ही न जा सके। बलकि अजेय का अर्थ दुरजय है, जिसे कठिनाई से जीता जा सकता ह। महा अजेय संसार रिपु, जीति सकैसो बीर। यदि भ्रहम समाप्त हो जाए, तो अविद्या अस्तित्व हीन हो जाए। मोह इत्यादी जो आंशिक रूप से बचे भी हैं, शीक्री ही समाप्त हो जाएंगे। भीश्म की इच्छा मृत्यु थी, इच्छा ही भ्रहम है। इच्छा का अंत और भ्रहम का मिटना एक ही बात है। इसी को संद कबीर ने सरल्ता से कहा। इच्छा काया, इच्छा माया, इच्छा जग उपजाया। कह कबीर जे इच्छा विवर्जित ताका पार न पाया। जहां भ्रहम ըहीं होता वो अपार और अव्यक्त है। इस शरीर के जन्म का कारण इच्छा है। इच्छा ही माया है और इच्छा ही जगत की उत्पत्ति का कारण है। सो कामयत तदैक्षत बहुस्याम प्रजाये ये इति। कबीर कहते हैं जो इच्छाओं से सर्वथा रहित हैं तिनका पार न पाया। वे अपार अनंत असीन तत्व में प्रवेश पा जाते हैं। यो कामो निशकाम आप्त काम आत्मकामो नतस्यप्राणा उत्क्रामंति ब्रह्म वसन ब्रह्मा प्येति। जो कामनाओं से रहित आत्मा में स्थिर आत्म स्वरूप है उसका कभी पतन नहीं होता। वो ब्रह्म के साथ एक हो जाता है। आरंभ में इच्छाएं अनंत होती हैं और अंततो गत्वा परमात्म प्राप्त की इच्छा शेश रहती है। जब ये इच्छा भी पूरी हो जाती है तब इच्छा भी मिटचाथी है짝 यदि उससे भी बड़ी कोई वस्थ होती ही तो आप उसकी इच्छा अवश्य करते। जब उससे आगे कोई वस्थ है ही नहीं तो इच्छा किसकी होगी। जब प्राप्त होने योग्य कोई वस्तु अप्राप्त न रह जाए तो इच्छा भी समूल नश्ट हो जाती है और इच्छा के मिटते ही ब्रहम का सर्वता अंत हो जाता है यही भीश्म की इच्छा मृत्यु है भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है भाव रूपी भीम भावे विद्यते देवह भाव में वो क्षमता है कि अविदित परमात्मा भी विदित हो जाता है भाव वस्य भगवान सुख निधान करुना आयन श्री कृष्ण ने इसे श्रद्धा कहकर संबोधित किया है भाव में वो क्षमता है कि भगवान को भी वश्म कर लेता है भाव से ही संपूर्ण पुन्यमई प्रवरत्ति का विकास है ये पुन्य का संग्रक्षक है है तो इतना बलवान कि परम देव परमात्मा को संभव बनाता है किन्तु साथ ही इतना कोमल भी है कि आज भाव है तो कल अभाव में बदलते देर नहीं लगती इश्ट में लेश मात्र भी तुरुटी प्रतीत होने पर भाव डगमगा जाता है पुन्यमई प्रवृत्ती विचलित होटती है इश्ट से संबंध तूट जाता है इसलिए भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है महर्शी पतंजली का भी यही निरणे है सर तु दीर्ग काल नईरंतर ये सतकारा सेवितो द्रिण भूमे दीर्ग काल तक निरंतर शद्धा भक्ति पूरुवक किया हुआ साधन ही द्रिण हो पाता है तस्य संजनयन हर्षम कुरु वृध्ध पितामह सिम्हनादम विनद्योच्यई शंखम दध्मव प्रतापवान इस प्रकार अपने बला बलकर निर्णय लेकर शंक द्ध्धनी हुई शंक द्ध्धनी पात्रों के पराक्रम की घोशना है कि जीतने पर कौन सा पात्र आपको क्या देगा कौर्वों में वृध प्रतापवान पितामह भीश्म ने उस दुर्योधन के हृदय में हर्ष उत्पन करते हुए उच्च स्वर से सिंग नाद के समान भय प्रदशंक बजाया सिंग प्रकृति से भयावा पहलू का प्रतीक है घोर जंगल के नीरव एकांत में शेर की दाड़ कान में पढ़ जाए तो रौंटे खड़े हो जाएंगे हृदय कापने लगेगा यद्यपी शेर आपसे मीलों दूर है भय प्रकृति में होता है परमात्मा में नहीं वो तो अभय सकता है ब्रह्म रूपी भीष्म यदि विजई होता है तो प्रकृति के जिस भयारन्य में आप है उससे भी अधिक भय के आवरण में बांध देगा भय की एक परत और बढ़ जाएगी भय का आवरण घना हो उठेगा ये भ्रह्म इसके अत्रिक्त और कुछ नहीं दे सकेगा अतह प्रकृति से निवृति ही गंतव्य का मार्ग है संसार में प्रवृति तो भवाटवी है घोर अंधकार की छाया है इसके आगे कौरवों की कोई घोशना नहीं है कौरवों की ओर से कई बाजे एक साथ बजे किन्तु कुल मिलाकर वे भी भए ही प्रदान करते हैं इससे अधिक कुछ नहीं प्रत्येक विकार कुछ न कुछ भए तो देता ही है इसलिए उन्होंने भी घोशणा की ततह शंखाश्च भेर्यश्च पनवानक गो मुखाह सहसैवाभ्य हन्यंत सशब्दस्तु मुलो भवत तदनंतर अनेक शंख नगारे धोल और नरसिंग हादि बाजे एक साथ ही बजे उनका शब्द भी बड़ा भयंकर हुआ भय का संचार करने के अतरिक्त कौर्वों की कोई घोशणा नहीं है बहिर मुखी विजाती प्रवृत्ती सफल होने पर मोह मैं बंधन और घना कर देती है अब पुन्यमई प्रवृत्तियों की ओर से घोशणाय हुई जिन में पहली घोशणा योगेश्वर श्री कृशन की है इसके उपरांत श्वेत घोड़ों से युक्त जिन में लेश मात्र कालिमा दोश नहीं है श्वेत सात्विक निर्मलता का प्रतीक है महति स्यंदने महान रत पर बैठे हुए योगेश्वर श्री कृशन और अर्जुन ने भी अलौकिक शंक बजाए अलौकिक का अर्थ है लोकों से परे मित्य लोग देव लोग ब्रह्म लोग जहां तक जन्म मरण का भए है उन समस्त लोकों से परे पार लोकिक पार मार्थिक स्थिति प्रदान करने की घोशना योगेश्वर श्री कृशन की है सोने चान्दी काठ का रथ नहीं रथ अलौकिक शंक अलौकिक अतह घोशना भी अलौकिक ही है लोकों से परे एक मात्र ब्रह्म है सीधा उससे संपर्क स्थापित कराने की घोशना है पांच जन्यम रिशी केशो देवदत्तम धनन जयह पौंड्रम दध्मव महाशंखम भीम कर्मा व्रिको दरह रिशी केशा जो हृदय के सर्वस्व ज्याता है उन कृष्ण ने पांच जन्य शंक बजाया पांचों ग्यानेंद्रियों को पंच तनमात्राओं शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध के रसों से समेट कर अपने जन, भक्त की श्रेणी में ढालने की खोशना की विक्राल रूप से बहत्ती हुई इंद्रियों को समेट कर उन्हें अपने सेवक की श्रेणी में खड़ा कर देना हृदय से प्रेरक सद्गुरु की देन है श्री कृष्ण एक योगेश्वर सद्गुरु थे शिष्यस्तेहम भगवन मैं आपका शिष्य हूँ बाय विशय वस्तुओं को छोड़ कर ध्यान में इश्ट के अद्रिक्त दूसरा न देखें, दूसरा न सुनें, न दूसरे का स्पर्ष करें ये सद्गुरु के अनुभव संचार पर निर्भर करता है देव दत्तम धनंजयह, दैवी संपत्ति को अधीन करने वाला अनुराग ही अर्जुन है इश्ट के अनुरूप लगाव, जिसमें विरह, वैराग्य, अश्रुपात हो गदगद गिरा, नयन बह नीरा रोमान्चो, इश्ट के अतरिक्त अन्य विशय वस्तु का लेश मात्र टकराव न होने पाए उसी को अनुराग कहते है यदि ये सफल होता है, तो परमदेव परमात्मा में प्रवेश दिलाने वाली दैवी संपत्त पर आधिपत्त के प्राप्त कर लेता है इसी का दूसरा नाम तनन्जय भी है एक धन तो बाहरी संपत्ती है, जिससे शरीर निरवाह की व्यवस्ता होती है आत्मा से इसका कोई संबंद नहीं है इससे परे स्थिर आत्मिक संपत्ती ही निज संपत्ती है विहदारन्य कोप निशद में याग्य वल्क्य ने मैत्रेई को यही समझाया कि धन से संपन्पृत्वी के स्वामित्व से भी अम्रितत्व की प्राप्ति नहीं हो सकती उसका उपाए आत्मिक संपत्ति है भयानक कर्म वाले भीन सेन ने पाउंडर अर्थात प्रीति नामक महाशंक पजाया भाव का उदगम और निवास थान हिर्दय है इसलिए इसका नाम व्रिकोदर है आपका भाव लगाव बच्चे में होता है किन्तु वस्तुता वो लगाव आपके हिर्दय में है जो बच्चे में जाकर मूर्थ होता है ये भाव अथा और महान बलशाली है उसने प्रीति नामक महाशंक बजाया भाव में ही वो प्रीति नीत है इसलिए भीम ने पाउंडर प्रीति नामक महाशंक बजाया भाव महान बल्वान है किन्तु प्रीति संचार के माध्यम से हरी व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम ते प्रकट हो ही मैं जाना अनन्त विजयम राजा कुंती पुत्रो युधिष्ठिरह कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अनन्त विजय नामक शंक बजाया कर्तव्य रूपी कुंती और धर्म रूपी युधिष्ठिर धर्म पर स्थिर्ता रहेगी तो अनन्त विजयम अनन्त परमात्मा में स्थित दिलाएगा युधिष्ठिरह सह युधिष्ठिरह प्रकृति पुरुष खेत्र खेत्रग्य के संगहर्ष में स्थिर रहता है महान दुख से भी विजलित नहीं होता तो एक दिन जो अनन्त है जिसका अन्त नहीं है वो है परम तत्व परमात्मा उस पर विजय दिला देता है नियम रूपी नकुल ने सुघोष नामक शंक बजाया जियो जियो नियम उननत होगा अशुब का शमन होता जाएगा शुब घोशित होता जाएगा सत्संग रूपी सहदेव ने मड़ी पुश्पक शंक बजाया मनीशियों ने प्रत्येक श्वास को बहमूल्य मड़ी की संग्या दिये हीरा जैसी स्वासा बातों में बीती जाए एक सत्संग तो वो है जो आप सत्पुर्षों की वानी से सुनते हैं किन्तु यथार्त सत्संग आंतरिक है श्री कृष्ण के अनुसार आत्मा ही सत्य है सनातन है चित्त सब और से सिमट कर आत्मा की संगत करने लगे यही वास्त्विक सत्संग है ये सत्संग चिंतन ध्यान और समाधिक अभ्यास से संपन्न होता है जियों जियों सत्य के सान निध्य में सुरत टिकती जाएगी त्यों त्यों एक एक श्वास पर नियंत्रन मिलता जाएगा मन सहित इंद्रियों का निरोध होता जाएगा जिस दिन सर्वता निरोध होगा वस्तु प्राप्थ हो जाएगी वाध्य यंत्रों की तरहा चित्त का आत्मा के स्वर में स्वर मिलाकर संगत करना ही सत्संग है बाहय मनी कठो रहे किंदधू श्वास मनी पुष्प से भी कोमल है पुष्प तो विक्सित होने या तूटने पर कुमलाता है किन्तु आप अगले श्वास तक जीवित रहने की गारंटी नहीं दे सकते किन्तु सत्संग सफल होने पर प्रत्येक श्वास पर नियंत्रन दिला कर परमलक्ष की प्राप्ति करा देता है इसके आगे पांडवों की कोई घोशना नहीं है किन्तु प्रत्येक साधन कुछ न कुछ निर्मलता के पथ में दूरी तै करता है आगे कहते हैं काया रूपी काशी पुरुष जब सब और से मन सहित इंद्रियों को समेट कर काया में ही केंद्रित करता है तो परमेश्वास परम इश में वास का धिकारी हो जाता है परम इश में वास दिलाने में सक्षम काया ही काशी है काया में ही परम इश का निवास है परमेश्वास का अर्थ श्रेश्ट धनुषवाला नहीं बलकि परम, धन, ईश, धन, वास है शिखा सूत्र का त्याग है शिखंडी है आजकल लोग सिर के बाल कटा लेते हैं और सूत्र के नाम पर गले की जन्यू हटा लेते हैं अगनी जलाना छोड़ देते हैं जिसे आपको पाना है और सूत्र है संसकारों का। जब तक आगे परमात्मा को पाना शेश है, पीछे संसकारों का सूत्रपात लगा हुआ है, तब तक त्याक कैसा, सन्यास कैसा, अभी तो चलने वाले पथिक हैं। जब प्राप्तव्य प्राप्त हो जाए, पीछे लगे हुए संसकारों की डोर कट जाए। ऐसी अवस्था में ब्रह्म सर्वता शान्त हो जाता है। इसलिए शिखंडी ही ब्रह्म रूपी भीश्म का विनाश करता है। शिखंडी चिंतन पत की विशिष्ठ योग्यता है, महारती है। ध्रिष्ट द्युम्न, द्रिण और अचल मन, तथा विराटा, सर्वत्र विराट ईश्वर का प्रसार देखने की क्षमता इत्यादी, दैवी संपद के प्रमुख गुण है। सात्वित्ता ही सात्य की है। सत्य के चिंतन की प्रवित्ती अर्थाद सात्वित्ता यदि बनी है, तो कभी गिरावट नहीं आने पाएगी। इस संघर्ष में पराजित नहीं होने देगी। अचल पद दायक दुपद और ध्यान रूपी द्रवपदी के पाँचों पुत्र। सहरदैता, वात्सल्य, लावन्य, सौम्यता इत्यादी साधन में महान सहायक महारथी हैं। तथा बड़ी भुजावाला अभिमन्यू इन सबने प्रिथक प्रिथक शंक बजाए। भुजा कारिक शेत्र का प्रतीक है। जब मन भह से रहित हो जाता है तो उसकी पहुँच दूर तक हो जाती है। हे राजन। इन सबने अलग अलग शंक बजाए। कुछ न कुछ दूरी सभी तय कराते हैं। इनका पालन आवश्यक है। इसलिए इनके नाम गिनाए। इसके अत्रिक्त कुछ दूरी ऐसी भी है जो मन बुद्धी से परे है। भगवान स्वयम ही अंतह करण में विराज का तय कराते हैं। इधर दृष्टी बनकर आत्मा से खड़े हो जाते हैं। और सामने स्वयम खड़ा होकर अपना परिचय करा लेते हैं। सघोशो धार्त राष्ट्राणाम रिदयानि व्यदारयत नभश्च प्रिथिवीम चैव तुमुलो व्यनुनादयन। उस घोर शब्द ने आकाश और प्रिथ्वी को भी शब्दाय मान करते हुए धृतराष्ट्र पुत्रों के हृदय विदीरन कर दिये। सेना तो पांडवों की ओर भी थी किन्तु हृदय विदीरन हुए धृतराष्ट्र पुत्रों के। वस्तुतह पांच जन्य दैवी शक्ति पर आधिपत्य, अनंत पर विजय, अशुब का शमन और शुब की घोषणा धारावाही होने लगे। तो कुरुक्षेत्र, आसुरी संपद, बहर मुखी प्रवृत्यों का हृदय विदीरन हो जाएगा। उनका बल शनह शनह खीन होने लगता है। सर्वथा सफलता मिलने पर मोह मई प्रवृत्या सर्वथा शान्त हो जाती है। अथव्यवस्थितां द्रिष्ट्वा धार्तराष्ट्रांक पिध्वजाह। प्रवृत्ये शस्त्रसंपाते धनुरुद्यम्यपांडवह। रिशीकेशं तदावाक्यम इदमाह महीपते। सेनयोर उभयोर मद्ये। रथम स्थापय मेचुता। सैयम रूपी संजय ने अज्ञान से आवरित मन को समझाया कि हे राजन। उसके उपरांद कपिध्वज है। वईराग्ये रूपी हनुमान। वईराग्ये ही द्वज है जिसका। द्वज राष्ट्र का प्रतीक माना जाता है। कुछ लोग कहते हैं द्वजा चंचल थी। इसलिए कपिध्वज कहा गया। किन्तु नहीं। यहां कपिध्वज साधारण बंदर नहीं। स्वयम हनुमान थे। जिन्होंने मान अपमान का हनन किया था। सममान निरादर आदर ही। प्रकृति की देखी सुनी वस्तुओं से विशियों से राग का त्याग ही वईराग्य है। अतर वईराग्य ही जिसकी द्वजा है। उस अरजुन ने व्यवस्तित रूप से धृतराष्ट पुत्रों को खड़े देखकर शस्त्र चलने की तैयारी के समय धनुष उठाकर। रिशी केशम जो हृदय के सर्वस्व ज्याता है उन योगेश्वर श्री कृष्ण से ये वचन कहा। हे अच्यूत जो कभी च्यूत नहीं होता मेरे रत को दोनों सेनाओं के बीच खड़ा करिये। यहां सार्थी को दिया गया आदेश नहीं इश्ट सदगुरु से की गई प्रार्थना है किसलिए खड़ा करें। यावदेतान निरिक्षेहं युद्धु कामान वस्थितां। कैर्मया सहयोधव्यं अस्मिन्रणसमुद्यमी। जब तक मैं इन स्थित हुए युद्ध की कामना वालों को अच्छी प्रकार देख न लूँ। कि इस युद्ध के उद्योग में मुझे किन-किन के साथ युद्ध करना योग्य है। इस युद्ध व्यापार में मुझे किन-किन के साथ युद्ध करना है। योध्यमानान वेक्षेहम ये एतेत्रसमागताह धारतराश्प्रस्य दुर्बुध्धेर युद्धे प्रियचिकीर्शवः दुर्बुध्धी दुर्योधन का युद्ध में कल्यान चाहने वाले जो जो ये राजा लोग इस सेना में आये हैं उन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा इसलिए खड़ा करे, मोह रूपी दुर्योधन, मोह मई प्रवित्यूं का कल्यान चाहने वाले जो जो राजा इस युद्ध में आये हैं, उनको मैं देख लूँ, संजय उवाच एव मुक्तो रिशी केशो, गुडा केशेन भारत, सेन योर उभयोर मध्ये, स्थाप इत्वारतो तमं भीश्म द्रोण प्रमुखतह, सर्वेशाम चमही क्षितां, उवाच पार्थ पश्यतां, समवेतान कुरू निती संजय बोला, निद्रा जई अर्जुन द्वारा इस प्रकार कहे जाने पर, खृदय के ग्याता श्री कृष्न ने, दोनों सेनाओं के बीच भीश्म, द्रोण, और महीक शितां, शरीर रूपी प्रित्वी पर अधिकार जमाय हुए, संपूर्ण राजाओं के बीच, उत्तम रत को खड़ा करके कहा, कि पार्थ इन इकठे हुए कौर्वों को देख, यहां उत्तम रत सोने चांदी का रत नहीं है, संसार में उत्तम की परिभाशा नश्वर शरीर के प्रति अनकूलता प्रतिकूलता से की जाती है, यह परिभाशा अपूर्ण है, जो हमारे आत्मा, हम स्वरूप का सदैव साथ दे, वही उत्तम है, जिसके पीछे अनुत्तम मलिन्ता नहो। श्वशुरान सुरिदस्चैव सेनयो रुभयो रपी। इसके उपरांत अचूक लक्ष वाले पार्थिव शरीर को रथ बनाने वाले पार्थ ने उन दोनों सेनाओं में स्थित पिता के भाईयों को, पितामहों को, आचारियों को, मामाओं को, भाईयों को, पुत्रों को, पौत्रों को, मित्रों को, श्वसुरों को और सुहिर्दों को देखा, दोनों सेनाओं में अर्जुन को केवल अपना परिवार, मामा का परिवार, ससुराल का परिवार, सुहिर्द और गुरुजन दिखाई पड़े, प्रचलित गणना के अनसार अठाहरा अक्षोहिणी धाई पौने तीन अरब के लगभग होता है, जो आज के संख्या के समकक्ष है, इतने मात्र के लिए यदा कदा विश्व स्तर पर आवास खाद्य समस्या बन जाती है, इतना बड़ा जन समूह, अर्जुन के तीन चार रिष्टेदारों का परिवार मात्र था, क्या इतना बड़ा भी किसी का परिवार होता है, कदा भी नहीं, ये ह समीक्ष सकाउं ते यह, सर्वान बंधू नवस्थितान, क्रिपया परया विश्टो, विशीदन निदम अब्रवीत इस प्रकार खड़े हुए उन संपूर्ण बंधूं को देख कर, अत्यन्त करुना से आवरित वो कुंती पुत्र अर्जुन शोक करता हुआ बोला अर्जुन उवाच द्रिष्ट्वेमं स्वजनं क्रिष्ण युयुच्छुं समुपस्थितं सीदन तिमम गात्राणी मुखन्च परिशुष्षते वेपथुष्च शरीरे में रो महर्षष्च जायते हे क्रिष्ण इस युद्ध की इच्छा वाले खड़े हुए स्वजन समुदाय को देखकर मेरे अंग शिथिल हुए जाते हैं मुख सूखा जाता है और बेरे शरीर में कंब तथा रोमान छोड़ा है इतना ही नहीं गांडीवं स्रंसते हस्तात त्वक्चईव परिदैयते नच शक्नोम्यवस्थातुं भ्रमतीवचमे मनः हाथ से गांडीव गिरता है त्वचा भी जल रही है अर्जुन को ज्वर्सा हो आया संतप्थ हो उठा कि ये कैसा युद्ध है जिसमें स्वजन ही खड़े है अर्जुन को ब्रम हो गया वो कहता है अब मैं खड़ा रह पाने में भी अपने को असमर्थ पा रहा हूँ अब आगे देखनी की सामर्थ नहीं है हे केशव इस युद्ध का लक्षण भी विपरीथ ही देखता हूँ युद्ध में अपने कुल को मार कर परम कल्याण भी नहीं देखता हूँ कुल को मारने से कल्याण कैसे होगा नकांशे विजयं क्रिष्ण नचराज्यं सुखानिचा किन्नु राज्ये न गोविन्द किम्भो गैर जीविते नवा संपूर्ण परिवार युद्ध के मुहाने पर है इन्हें युद्ध में मार कर विजये विजये से मिलने वाला राज्ये और राज्ये से मिलने वाला सुख अर्जुन को नहीं चाहिए वो कहता है हे शिरी कृष्ण मैं विजये नहीं चाहता राज्ये तथा सुख भी नहीं चाहता हे गोविन्द हमें राज्यी या भोग अथ्वा जीवन से भी क्या प्रयोजन है क्यूं? ये शामर्थे कांक्षितन्नों राज्यम भोगा सुखा निच तईमे वस्थिता युद्धे प्राणां स््थ्यक्त्वा धना निच हमें जिनके लिए राज्य भोग और सुखादिक इच्छित हैं वे ही परिवार जीवन की आशा त्याक कर युद्ध के मैदान में खड़े हमें राज्य इच्छित था तो परिवार को लेकर भोग सुख और धन की पिपासा थी तो स्वजन और परिवार के साथ उन्हें भोगने की थी किन्तो जब सब के सब प्राणों की आशा त्याक कर खड़े हैं तो मुझे सुख राज्य भोग नहीं चाहिए ये सब इनहीं के लिए प्रियत हैं इनसे अलग होने पर हमें इनकी आवश्यक्ता नहीं है जब तक परिवार रहेगा तब तक ये वासनाएं भी रहती हैं जोपड़ी में रहने वाला भी अपने परिवार मित्र और स्वजन को मार कर विश्व का सामराजिस्वीकार नहीं करेगा अरजुन यही कहता है कि हमें भोग प्रियत है विजय प्रियत ही किन्तु जिन के लिए थी जब वे ही नहीं रहेंगे तो भोगूं से क्या प्रयोजन इस युद्ध में मारना किसे है आचार्या पितरा पुत्रा तथै वच पिता महा मातुला श्वशुरा पुत्रा शाला संबंधिनस तथा इस युद्ध में ताउ, चाचे, लड़के और इसी प्रकार दादा, मामा, श्वसुर, पोते, साले तथा समस्त संबंधी ही है एतान नहन्तु मिच्छामी, ग्नतो पिमधु सुदन अपित्रै लोक्य राज्यस्य, एतो किन्नु मही कृते ए मधु सुदन, मुझे मारने पर भी, अत्वा तीन लोक के राज्य के लिए भी, मैं इन सब को मारना नहीं चाहता फिर पृत्वी के लिए कहना ही क्या अठाहरे अक्षाउणी सेना में, अर्जुन को अपना परिवार ही दिखाई पड़ा इतने अधिक स्वजन वास्तों में क्या है? वस्तुत है, अनुराग ही अर्जुन है भजन के आरंभ में, प्रत्येक अनुरागी के समक्ष यही समस्या रही है सभी चाहते हैं के हम भजन करे, उस परमसत्य को पाले किन्तु किसी अनुभवी सद्गुरु के संग्रक्षन में, कोई अनुरागी जब ख्षेत्र, ख्षेत्रग्य के संगर्ष को समझता है के हमें किन से लड़ना है, तो वो हताश हो जाता है वो चाहता है के हमारे पिता का परिवार, ससुराल का परिवार, मामा का परिवार, सुहरद, मित्र और गुर्जन साथ रहें सभी सुखी रहें और इन सब की व्यवस्था करते हुए हम परमात्म स्वरूप की प्राप्ति भी कर लें किन्तु जब वो समझता है कि आराधना में अगरसर होने के लिए परिवार छोड़ना होगा, इन सम्मंधों का मोह समाप्त करना होगा, तो वो अधीर हो उटता है। पूज्य महराजी कहा करते थे, मरना और साधु होना बराबर है, साधु के लिए स्रिष्टी में दूसरा कोई जीवित है भी, किन्तु घारवालों के नाम पर कोई नहीं है। यदि कोई है, तो लगाव है, मोह समाप्त कहां हुआ। जहां तक लगाव है, उसका पूर्ण त्याग उस लगाव के सास्तित्व मिटने पर ही उसकी विजह है। इन संबंधों का प्रसार ही तो जगत है, अन्यथा जगत में हमारा क्या है। तुलसिदास कह चिद विलास जग बूज़त बूज़त बूज़ है, मन का प्रसार ही जगत है। योगेश्वर कृष्ण ने भी मन के प्रसार को ही जगत कहकर संबोधित किया। जिसने इसके प्रभाव को रोक लिया, उसने चराचर जगत ही जीत लिया। केवल अरजुन अधीर था, ऐसी बात नहीं है। अनुराग सबके हिर्दय में है। प्रत्येक अनुरागी अधीर होता है। उसे संबंधी याद आने लगते हैं। पहले वो सोचता था कि भजन से कुछ लाब होगा, तो ये सब सुखी होंगे। इनके साथ रहकर उसे भोगेंगे। जब ये साथ ही नहीं रहे, तो सुख लेकर क्या करेंगे। अर्जुन की द्रिष्टी राज्य सुख तक ही सीमित थी। वो त्रिलोकी के साम्राज्य को ही सुख की पराकाश्ठा समझता था। इसके आगे भी कोई सत्य है। इसकी जानकारी अर्जुन को अभी नहीं है। निहत्यधार्त राष्ट्रांना काप्रीति स्याज्यनार्दना पापमेवाश्रय दस्मान अत्वैतानात ताईना। हे जनार्दन, ध्रितराष्ट्र के पुत्रों को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी। जहां ध्रितराष्ट्र अर्था ध्रिष्टता का राष्ट्र है। उससे उत्पन मोह रूपित दुर्योधन इत्यादी को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी। इन आतताईयों को मार कर हमें पाप ही तो लगेगा जो जीवन यापन के तुछ लाब के लिए अनीति अपनाता है वो आतताई कहलाता है किन्तु वस्तुता है इससे भी बड़ा आतताई वो है जो आत्मा के पत में अवरोध उत्पन्न करता है आत्म दर्शन में बाधक, काम, क्रोध, लोब, मोह, आधिका समूह ही आतताई है तस्मान नारहा वयम हंतुं धार्तराश्ट्रान स्वबांधवां स्वजनम ही कथम हत्वा, सुखिनस्याम माधव इससे है माधव, अपने बांधव धृतराश्ट्र के पुत्रों को मारने के लिए हम योग्ये नहीं है स्वबांधव कैसे, वे तो शत्रु थे न, वस्तुता शरीर के रिष्टे अज्यान से उत्पन्न होते है ये मामा है, ससुराल है, स्वजन समुदाय है, ये सब अज्ञान ही तो है जब शरीर ही नश्वर है, तब इसके रिष्टे ही कहा रहेंगे मोह है, तब ही तक सुहृत है, हमारा परिवार है, हमारी दुनिया है, मोह नहीं, तो कुछ भी नहीं इसलिए वे शत्रुभी अर्जुन को स्वजन दिखाई पड़े, वो कहता है कि अपने कुटुम्ब को मार कर हम कैसे सुखी होंगे यदि अज्ञान और मोह न रहे, तो कुटुम्ब का अस्तित्व नहो, ये अज्ञान ग्यान का प्रेरग भी है भरत्री हरी, तुलसी, इत्यादी अनेक महान भावों को वैराग्य की प्रेरणा पत्नी से मिली तो कोई सौतेली मा के व्यावहार से खिन होकर वैराग्य पत पर अग्रसर हुआ दिखाई देता है यद्यपी लोब से ब्रश्ट चित्थ हुए ये लोग कुल नाश के दोश और मित्र द्रोह के पाप को नहीं देखते हैं ये उनकी कमी है, फिर भी कथम नगे यमस्मा भी पापा दस्मा अन्नि वर्तितुं कुलक्षयक्रितं दोशं प्रपशद्धिर जनार्दन हे जनार्दन, कुल नाश से होने वाले दोशों को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए मैं ही पाप करता हूँ, ऐसी बात नहीं, आप भी भूल करने जा रहे हैं कृष्ण पर भी आरोप लगाया अभी वो समझ में अपने को कृष्ण से कम नहीं मानता प्रत्येक नया साधक सद्गुरू की शरण जाने पर इसी प्रकार तरक करता है और अपने को जानकारी में कम नहीं समझता यही अर्जुन भी कहता है कि ये भले न समझें, किन्तु हम आप तो समझदार है कुल नाश के दोशों पर हमें विचार करना चाहिए कुल नाश में दोश क्या है? कुलक्षय प्रणशन्ति कुल धर्मा सनातना धर्मे नश्टे कुलम कृच्णम अधर्मो भीभवत्युत कुल के नाश होने से सनातन कुल धर्म नश्ट हो जाते हैं अर्जुन कुल धर्म कुलाचार को ही सनातन धर्म समझ रहा था धर्म के नाश होने पर संपोर्ण कुल को पाप भी बहुत दबा लेता है अधर्मा भिभवात कृष्ण प्रदुष्यंति कुलस्त्रियह स्त्रीशु दुष्टासु आर्ष्णियह जायते वर्ण संकरह हे कृष्ण पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रिया दूशित हो जाती है हे वाश्रणे स्त्रियों के दूशित होने पर वर्ण संकर उत्पन होता है अर्जुन की मान्यता थी कि कुल की स्त्रियों के दूशित होने से वर्ण संकर होता है किन्तु श्री कृष्ण ने इसका खंडन करते हुए आगे बताया कि मैं अथ्व स्वरूप में स्थित महापुरुष यदि आराधना क्रम में भ्रहम उत्पन्न कर दे तब वर्ण संकर होता है वर्ण संकर के दोशों पर अर्जुन प्रकाश डालता है संकरो नरकाईव कुल घ्रानाम कुलस्यच पतंति पितरो ये शाम लुप्त पिंडो दकक्रिया वर्ण संकर कुल घातियों और कुल को नरक में ले जाने के लिए ही होता है लुप्त होई पिंडो क्रिया वाले इनके पितर लोग भी गिर जाते हैं वर्तमान नश्ठ हो जाता है अतीत के पितर गिर जाते हैं और भविश्य वाले भी गिरेंगे इतना ही नहीं दोशए रेते कुल अग्नाना वर्ण संकर कारकई उच्साध्यनते जाती धर्मा कुल धर्मा अश्चशाश्वता इन वर्ण संकर कारकई दोशों से कुल और कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाती धर्म नश्च्थ हो जाते हैं अर्जुन मानता था कि कुल धर्म सनातन है कुल धर्म ही शाश्वत है किन्तु श्री कृष्ण ने इसका खंडन किया और आगे बताया कि आत्मा ही सनातन शाश्वत धर्म है वास्तविक सनातन धर्म को जानने से पहले मनुष्य धर्म के नाम पर किसी न किसी रूड़ी को जानता है ठीक इसी प्रकार अर्जुन भी जानता है जो कृष्ण के शब्दों में एक रूडी है उत्षन्न कुल धर्मानाम मनुष्यानाम जनार्दन नरके नियतं वासो भवती त्यनुषुश्रुमा हे जनार्दन नश्ट हुए कुल धर्म वाले मनुष्यों का अनंत काल तक नरक में वास होता है ऐसा हमने सुना है कुल धर्म ही नहीं नश्ट होता बलके शाश्वत सनातन धर्म भी नश्ट हो जाता है जब धर्म ही नश्ठ हो गया, तो ऐसे पुरुष का अनंत काल तक नरक में निवास होता है, ऐसा हमने सुना है, देखा नहीं, सुना है अहो बत महत पापं, कर तुम व्यवसितावयं, यद राज्य सुखलो भेन, हम तुम स्वजन मुद्यताः अहो, शोक है कि हम लोग बुद्धिमान होकर भी बहान पाप करने को तैयार हुए हैं, राज्य और सुख के लोब से अपने कुल को मारने के लिए उद्यत हुए हैं अभी अरज्य अपने को कम ज्याता नहीं समझता आरंब में प्रत्येक साधक इसी प्रकार बोलता है महात्मा बुद्ध का कथन है कि मनुश्य जब अधुरी जानकारी रखता है, तो अपने को महान ज्यानी समझता है और जब आधे से आगे की जानकारी हासिल करने लगता है तो अपने को महान मूर्क समझता है ठीक इसी प्रकार अरजुन भी अपने को ग्यानी ही समझता है वो कृष्ण को ही समझाता है कि उस पाप से परम कल्यान हो ऐसी बात भी नहीं केवल राज्य और सुख के लोब में पढ़कर हम लोग कुल नाश करने को उद्यत हुए हैं महान भूल कर रहे हैं हम ही भूल कर रहे हैं ऐसी बात नहीं आप भी भूल कर रहे हैं एक धक्का कृष्ण को भी दिया अंत में अरजुन अपना निरने देता है यदि माम प्रतिकारम अशस्त्रम शस्त्रपान यह धार्तराश्ट्रारणे हन्यूं तन्मेक्षेमतरम भवे यदि मुझ शस्त्र रहित न सामना करने वाले को शस्त्रधारी ध्रतराश्ट के पुत्र रण में मारें तो उनका वो मारना भी मेरे लिए अतिक कल्यान का रखोगा इतिहास तो कहेगा कि अरजुन समझदार था जिसने अपनी बली देकर युद्ध बचा लिया लोग प्राणों की आहुती दे डालते हैं कि भोले भाले मासूम बच्चे सुखी रहें कुल तो बचा रहे मनुष्य विदेश चला जाए वैभव पूर्ण प्रासाद में रहे किन्तु दो दिन बाद उसे अपनी छोड़ी हुई जोपड़ी याद आने लगती है मोह इतना प्रबल होता है इसी लिए अर्जुन कहता है कि शस्त्रधारी ध्रित्राश्ट के पुत्र मुझ न प्रतिकार करने वाले को रण में मार दे तब भी वो मेरे लिए अतिकल्यान कारी होगा ताकि लड़के तो सुखी रहें संजय उवाच संजय बोला कि रणभूमी में शोक से उद्विग्न मनवाला अर्जुन इस प्रकार कहकर बान सही धनश को त्याक कर रध के पिछले भाग में बैठ गया अर्थात खेत्र खेत्रग्य के संघर्ष में भाग लेने से पीछे हट गया निशकर्ष गीता खेत्र खेत्रग्य के युद्ध का निरूपन है यह इश्वरिय विभूतियों से संपन भगवत स्वरूप को दिखाने वाला गायन है यह गायन जिस क्षेत्र में होता है वह युद्ध क्षेत्र शरीर है जिसमें दो प्रवृतियां है धर्मक्षेत्र और गुरक्षेत्र उन सेनाओं का स्वरूप और उनके बल का आधार बताया शंक ध्वनी से उनके पराक्रम की जानकारी मिली तदनंतर जिस सेना से लड़ना है उसका निरीख्षण हुआ जिसकी गणना अठारे अक्षाउणी अर्थात लगभग साड़े छे अरब कही जाती है किन्तु वस्तुतह वे अनंत है प्रकृति के द्रिश्टि कोण दो है एक इश्टोन मुखी प्रवृत्ति दैवी संपद दूसरी बहिर मुखी प्रवृत्ति आसुरी संपद दोनों प्रकृति ही है एक इश्ट की ओर उन्मुख करती है परमधर्म परमात्मा की ओर ले जाती है और दूसरी प्रकृति में विश्वास दिलाती है पहले दैवी संपद को साध कर आसुरी संपद का अंत किया जाता है। फिर शाश्वत सनातम परब्रम्ह के दिखदर्शन और उसमें स्थिति के साथ दैवी संपद की आवशक्ता शेश हो जाती है। युद्ध का परिणाम निकलाता है। अरजुन को सैन्य निरीक्षन में अपना परिवार ही दिखाई पड़ता है। जिसे मारना है। जहां तक संबंध है उतना ही जगत है। अनुराग के प्रथम चरण में पारिवारिक मोह बाधक बनता है। साधक जब देखता है कि मधुर संबंधों में इतना विच्छेद हो जाएगा। जैसे वे थे ही नहीं तो उसे घबराहट होने लगती है। स्वजना सक्ति को मारने में उसे अकल्यान दिखाई देने लगता है। वह प्रचलित रूडियों में अपना बचाव ढूनने लगता है। जैसा अरजुन ने किया। उसने कहा कुल धर्म ही सनातन धर् नश्ट हो जाएगा। कुल की स्तुरियां दूशित होंगी। वर्ण संकर पैदा होगा। जो कुल और कुल घातियों को अनंतकाल तक नरक में ले जाने के लिए ही होता है। अरजुन अपनी समझ से सनातन धर्म की रक्षा के लिए विकल है। उसने श्री कृष्ण से अनु आने जा रहे हैं। अन्ततो गत्वा पाप से बचने के लिए मैं युद्धन नहीं करूँगा। ऐसा कहता हुआ हताश अरजुन रत के पिछले भाग में बैठ गया। खेत्र खेत्रग्य के संघर्ष से पीछे हड़ गया। पीकाकारों ने इस अध्याय को अरजुन विशा विशाद योग का कारण बनता है। यही विशाद मन को हुआ था। हरदय बहुत दुख लाग जनम गयव हरी भगति बिनु। संशय में पढ़कर ही मनुष्य विशाद करता है। उसे संदेह था कि वर्ण संकर पैदा होगा जो नरक में ले जाएगा। सनातन धर्म के नश् होने का भी उसे विशाद था। अतह। संशय विशाद योग का सामान्य नाम करण इस अध्याय के लिए उपयुक्त है। अतह। ओम तच्चदिती श्रीमत भगवद गीता सूप निशत्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णा अर्जुन समवादे संशय विशाद योगो नाम प्रथमो ध्याय ह। इस प्रकार स्वामी अलगणानंकृत श्रीमत भगवद गीता के भाष्य यथार्द गीता का प्रथम अध्याय पूर्ण होता है।